इतनी कुरकुरी और इतनी रसीली jilebi आप घर में बना सकते हैं। आपने इसकी आवाज़ को सुन के पहचान लिया होगा कि कितनी kurkuri jilebi हमने बनाई है। तो इसे बनाने में कोई ज़्यादा खर्च भी नहीं होता है और ज़्यादा इसमें झंझट भी नहीं होता है। तो आप जब भी मीठा खाने का मन हो, इस तरह का jilebi कुरकुरी आपको खाने का मन हो, तो आप मार्केट से क्यों लाना भाई, घर में इसे बनाएं और खाएं, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। इस कुरकुरी सी jilebi बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक पेन लेंगे। तो पेन आपको मतलब पेन भी ले सकते हैं, आप कढ़ाई भी ले सकते हैं। तो थोड़ी कोशिश कीजिएगा थोड़ी ऊंची वाली लें पेन या कढ़ाई तो अच्छा रहता है। ऊंची और गहरी वाली छोटी हो तो सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि हम चाशनी बनाएंगे इसमें। तो चाशनी के लिए ना मतलब चाशनी इतना हमें बनाना है कि ताकि jilebi हमारा अच्छे से उसमें डूब सके। तो यहाँ पे चाशनी के लिए मैंने ले ली हूँ एक कटोरी चीनी और एक कटोरी में आधा कटोरी ली हूँ पानी। तो यहाँ पे अच्छे फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे दो इलायची और यहाँ पे इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। और आप लोग से छुपाना क्या, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चुटकी कलर, फूड कलर, जो कि ये ऑरेंज कलर का है। आप येलो कलर का भी ऐड कर सकते हैं, या तो आपके पास केसर के धागे हैं तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। तो वो थोड़ी महंगी मिलती है, तो हलवाई लोग ना कलर का ही यूज़ करते हैं। तो इतनी महंगी केसर ये इतनी सारे jilebi में नहीं ऐड करते हैं। तो चलिए इसको अब हमने चूल्हे पे चढ़ा दिया है और इसको इसमें ना एक अच्छे से एक उबाल आने देंगे। उबाल आने तक इसको ना हमें पका लेना है। तो इसमें हमें कोई तार वार वाली चाशनी नहीं बनानी पड़ती है, बस अच्छे से इसमें उबाल आ जाए, चीनी हमारा पानी के साथ मेल्ट हो जाए और हमारा चाशनी तैयार हो जाता है। तो देखिए हमने गैस की फ्लेम को यहाँ पे ऑफ़ कर दी हूँ और चाशनी को हम ढक करके इसको साइड में रख देंगे। <clears throat> अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह का एक बॉयल लेंगे, थोड़ी बड़ी मतलब बड़ी मुंह वाली इसमें बॉल लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक बॉयल में जो जिस कटोरी से हमने चीनी ली थी ना, एक कटोरी, उसी कटोरी से हमने यहाँ पे आधा कटोरी मैदा ली हूँ और इसमें ना थोड़ी सी हमने नमक ऐड की है। मीठा में ना थोड़ा सा हल्का नमकीन का कॉम्बिनेशन ना बहुत अच्छा लगता है इसमें ना, और चार चांद लगा देते हैं मिठाई में। तो और हमने यहाँ पे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल ले लिए हैं। यहाँ पे आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे क्या लेंगे ना, देखिए यहाँ पे मैं ये इनो ले रही हूँ। तो ये लेमन फ्लेवर का ये इनो है।
तो इसमें मैं पूरे इनो को ऐड नहीं करूँगी, आधा ही इनो मैंने इसमें ऐड की है, आप देख पा रहे हैं। आधा को इस तरह से मोड़ के रख देंगे ताकि इसमें हवा नहीं लगे, फिर बाद में यूज़ कर लेंगे। और अब क्या करेंगे ना, इनको ना अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। पहले इनो, तेल, मतलब जो भी इसमें हमने ऐड किए ना, सभी को पहले हाथ से अच्छे से मसल लेना है। ऐसे तो आप चम्मच से भी कर सकते हैं, मिक्सर से भी कर सकते हैं, बट हाथ से ना बहुत अच्छे से मिक्स होता है। जब भी आप jilebi के लिए मतलब बेटर को तैयार कीजिएगा ना, तो आप हाथ से ही कीजिएगा। तो जब इस तरह से अच्छे से मिक्स हो जाए तो फिर इसमें हम थोड़ी थोड़ी पानी ऐड करके इसका हम बेटर तैयार करेंगे। तो इसमें भी हमें एक कटोरी पानी लग जाता है। तो देखिए एक बार हमें पानी नहीं देना है, तो इस तरीके से थोड़े थोड़े पानी देना है और इसके बेटर को ना इस तरीके से हाथ से मतलब इसको मिक्स करना है ताकि जो मतलब इसका बबल्स है ना हमारे इनो का, वो अच्छे से बबल्स ख़त्म हो जाए। तब तक हमें इस तरह से करना है, तब तक जब तक कि हमारे इनो का बबल्स ख़त्म ना हो जाए। और देखिए इस तरह का हमारे बेटर का ना टेक्सचर होना चाहिए। अब इसको ना यहाँ पे ध्यान से आप देखिएगा, इसके टेक्सचर के लिए ना बेटर पे ध्यान देना है आपको। बेटर आप जितना अच्छा से बनाइएगा ना उतना ही अच्छा आपका jilebi बनेगा, परफेक्ट बनेगा। तो चलिए आप यहाँ पे मैं क्या की हूँ, एक इस तरह का रिफाइन ऑयल का मैंने पॉलीथीन ले ली हूँ और इसको ना ऊपर की साइड से थोड़ा कट कर दी हूँ। तो देखिए आप कुछ भी ले सकते हैं, कोई भी, बट कौन वाला होना चाहिए या फिर मार्केट में मिलता है उसको भी ले सकते हैं। इस तरीके से उल्टे करके ना इसको गिलास में रख दीजिएगा ताकि बेटर डालने में ना ये बहुत ही आसान हो जाता है। एक बार बेटर डालने से पहले ना एक बार चेक कर लीजिएगा, अगर ज़्यादा गाढ़ी है ना तो उसमें थोड़ी सी पानी ऐड करके ना आप फिर से उसको थोड़ा पतला कर लीजिए, या फिर आपका बेटर सही है तो फिर इस तरीके से डाल करके ना उसको गाढ़ा लगा लीजिएगा और इस तरीके से हाँ कोन को कोन बनना चाहिए हमारे पॉलीथीन में, ताकि jilebi बनाने में हमें मतलब आसान हो जाए। तो चलिए आप ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली, इस तरीके से कोन को थोड़ा कैंची की मदद से काट देंगे। चलिए अब jilebi बनाना शुरू करते हैं। तो इस इस टाइम ना आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा किस तरह से इसको घुमाना होता है। देना है। और तेल हमारा यहाँ पे एकदम अच्छे से गर्म होना चाहिए, हाई गर्म। तो तेल को मैंने पहले गर्म करने के लिए चढ़ा दी थी, तो तेल हमारा बढ़िया तरीके से गर्म है। और गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पे जब jilebi बनाते हैं ना उस वक्त हमें हाई रखना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान देना है। और इस तरीके से बीच से शुरू करना है और ले जा कर के बीच में हमें छोड़ देना है। तो यहाँ पे देखिए कुछ गलत कमेंट्स मत कीजिएगा, क्योंकि मतलब jilebi टेढ़ी मेढ़ी भी हो रही है, तो इसके लिए चिंता करने की कोई बात नहीं है। बस jilebi हमारी कुरकुरी होनी चाहिए और उसका टेस्ट अच्छा होना चाहिए। टेढ़ी मेढ़ी जो भी हो सब चलेगा, सब अंदर ही जाएगा, पेट के अंदर ही जाएगा सब। तो इसके लिए आप मतलब कि मत सोचिए इसे jilebi बनाने नहीं आता है, ठीक है। बस आपको बनाने आता हो तो बस आप अच्छे से इसे बना लीजिएगा। तो इसे हमें दो मिनट कुछ भी नहीं करना है डालने के बाद। और इसकी गैस की फ्लेम को ना हमें थोड़ी सी हमें मतलब मीडियम में कर देना है, मीडियम टू लो पे कर देना है बस दो मिनट के लिए।
जब हमें jilebi बनाना हो जाता है तो और उसके बाद फिर हमें पलट देना है और पलटने के बाद जब दोनों साइड से अच्छे से इस तरह से हो जाए तो हमें इस तरीके से सारे jilebi को तेल या घी से बाहर निकाल लेना। मेरी ये jilebi बनाने का तरीका आप लोग को थोड़ी भी अच्छी लग रही हो तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए नए अभी अभी आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। इसी तरीके से हमें सारे बेटर को बना लेना है, सारे jilebi को बना करके इसी तरीके से तैयार कर लेना है। तो इसी तरीके से दो मिनट छोड़ेंगे jilebi बनाने के बाद और फिर दोनों साइड से जब हो जाए तो इसे इस तरीके से तेल से बाहर निकाल लेंगे, अच्छे से तेल को निकालते हुए। फिर यहाँ पे देखिए सारे jilebi को हमने फ्राई कर ली है, फिर चाशनी हमारा हल्का गर्म है और jilebi हमारा गर्म है तो इसमें हम jilebi को एक एक करके ऐड करेंगे और इस तरीके से अल्टाते पलटाते हमें jilebi को ना रस पिलाना है, यानी कि चाशनी में डुबाना है, चाशनी को थोड़ा पिलाना है हमें jilebi को। और फिर इसमें क्या करेंगे ना कि हमें ज़्यादा देर तक हमें चाशनी को, चाशनी में jilebi को नहीं रखना है। ऐसा नहीं कि jilebi डाल करके आधे घंटे तक इसको इसमें छोड़ दी। इससे क्या होगा ना कि हमारा jilebi कुरकुरे नहीं बनेगा और jilebi पूरे रस को पी लेगा और jilebi फूल जाएगा। तो इसी तरीके से अल्टाते पलटाते पाँच मिनट तक और इस तरीके से अच्छे से चाशनी को निचोड़ते हुए हमें प्लेट में निकाल लेना है। तो चलिए सारे jilebi को हमें इसी तरीके से डुबकियाँ लगा देना है फ्राई करने के बाद और चाशनी से निकाल लेना है। तो I hope कि आज का हमारा ये रेसिपी आप लोग को अच्छा लगा हो jilebi bnane ka trika, और अच्छा लगा हो तो इसे आगे ज़रूर भेजिएगा, अपने दोस्तों फ्रेंडों में भी इसे शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ताकि इससे क्या होता है ना कि मुझे पता चलता है कि मैंने जो रेसिपी बनाई है ना आप लोग को कैसी लगी। तो मैं आगे कोशिश करती हूँ इसे अच्छा बनाने की। तो चलिए अब फिर मिलती हूँ मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह अच्छी अच्छी।